आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो पे मैं आपको बताने वाला हूं कि LineageOS 20 से LineageOS 19.1 पे आप कैसे स्विच करें। कुछ यूजर्स ने मुझे ये पूछा था कि सर हमें स्विच करना है, क्या ये पॉसिबल है या नहीं। तो हम इसी वीडियो पे उसी टॉपिक्स पे बात करेंगे। सबसे पहले हम आगे बढ़ते हैं, उससे पहले आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल बटन दबाना है, नोटिफिकेशन आइकॉन क्लिक करना है। मेरे ऑल्टरनेटिव चैनल्स को भी सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा के नोटिफिकेशन आइकॉन क्लिक करना है। चैनल के अबाउट पे जाके मेरे सारे सोशल प्लेटफॉर्म्स को फॉलो कर लेना है और मुझे आप जो वीडियो देखते हैं उस वीडियो की डिस्क्रिप्शन पे सारे डिटेल्स अवेलेबल होते हैं, तो वहां से आप जाके अपने सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। वीडियो के कमेंट में मुझसे पूछ लीजिएगा अगर आपका कोई डाउट है तो, या फिर टेलीग्राम के चैट्स पे भी पूछ सकते हैं, या फिर सोशल प्लेटफॉर्म्स पे भी आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं जवाब दे दूंगा। वीडियो प्लीज पूरा देखें स्टार्ट टू एंड, बिना किसी स्किप और फॉरवर्ड के। वीडियो पे दिए जाने वाले आई बटन चेक करें और वीडियो पे डिस्क्रिप्शन जो मैं देता हूं उसे एक्सपेंड करके स्क्रॉल करके ऊपर से नीचे स्टार्ट टू एंड पूरा अच्छे से देखें। पूरे लिंक्स वहीं पर अवेलेबल होते हैं, आप लोग देखते नहीं हैं और मुझसे पूछते हैं कि फर्मवेयर लिंक कहाँ है, जी कैम का लिंक कहाँ है और डेवलपर का कॉन्टैक्ट लिंक कहाँ है, रोम का डाउनलोड लिंक कहाँ है। सब कुछ दिया हूं मैं, हर समय डिस्क्रिप्शन पे सब कुछ प्रोवाइड करता हूं, तो उसे जाके देख लें, ठीक है। अब हम आते हैं अपने वीडियो पे। जैसे कि आप देख सकते हैं ये Android 13 डला हुआ है, Android 13 यानी कि LineageOS 20। तो यहाँ पर आपको ये वनीला रोम होता है, मैंने जी एफ फ्लैश किया है, अच्छे से वर्किंग फाइन है, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा है मुझे। आप देख लीजिएगा एकदम फास्ट फ्लुएंट अच्छे से वर्क कर रहा है, चाहे वो पोर्ट ऐप की बात हो या फिर जी कैम की बात हो या फिर कॉल रिकॉर्डिंग की बात हो, बैटरी बैकअप हो, इंक्रिप्शन हो और कनेक्टिविटी हो, परफॉर्मेंस हो, सब कुछ अच्छे से काम कर रहा है। बट फिर भी अगर किसी यूजर्स को स्विच करने का मन है तो उनको मैं पहले इस रोम का अबाउट बता देता हूं, फिर हम आगे बढ़ेंगे। देखिए अबाउट पे हम गए, यहाँ पर आपको Android 13 में दिखा रहा हूँ, डिवाइस का नाम एंड्रॉइड वर्जन है और कस्टम रोम का वर्जन दिख रहा है, सिक्योरिटी पैच दिख रहा है, वेंडर दिख रहा है, कर्नल दिख रहा है, बिल्ड डेट दिख रहा है, ठीक है। अब मैं यहाँ से अगर बैक चलते हैं सिस्टम्स पे, मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ अपडेटर हमेशा काम करता है, LineageOS का कोई प्रॉब्लम नहीं आता है। डेवलपर ऑप्शंस पे आप देख सकते हैं रैम यूजेज जो है वो भी काफ़ी अच्छा है, बहुत कम यूज होता है, तो परफॉर्मेंस हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। और यहाँ अपडेटर्स पे मैं आपको एक टॉपिक हाईलाइट कर देता हूँ। बहुत से यूजर्स बोलते हैं कि ओटी अपडेट क्या है, डर्टी फ्लैश क्या है, तो इसके लिए मैंने कमेंट में आपको बता रखा है और डिस्क्रिप्शन पे भी बता चुका हूं और पहले भी आप लोगों के लिए डायरेक्ट डेडिकेटेड वीडियो ला के दे चुका हूं कि ओटीए क्या होता है, डर्टी फ्लैश क्या होता है, क्लीन फ्लैश क्या होता है, है ना। तो ये सब आप जाके देख लीजिएगा, आप वो सब का आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। इसके बाद मैं आपको रोम को चेंज करने से पहले सिक्योरिटी पे मोर सिक्योरिटी के अंदर ये भी दिखा देता हूं कि लीनेज 20 Android 13 पे भी मैंने फोन को नॉट इनक्रिप्ट करके रखा है, यानी कि ये जो रोम है नॉट इनक्रिप्टेड है। तो अगला हम रोम जो एंड्रॉइड 9 मतलब लीनेज 19 जब डालेंगे एंड्रॉइड 12 वाला, तो वो भी हमें नॉट इनक्रिप्टेड ही मिलेगा, ठीक है। और वैसे बाय डिफॉल्ट लीनेज 20 जो है वो zeelog की तरफ से जब भी इसका नया अपडेट आ रहा है या पिछला जो भी है वो बाय डिफॉल्ट इनक्रिप्टेड ही आ रहा है, अभी उनके तरफ से नॉट इनक्रिप्टेड देना चालू नहीं किया गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, स्टोरेज भी मैं आपको दिखा देता हूं और बैटरी भी दिखा देता हूं ताकि जब हम नए रोम पे जाएं तो आपको कोई दिक्कत ना आए। देखिए स्टोरेज आप देख सकते हैं android 13 का lineageOS 7 GB consume करता है सिस्टम यूजेस पे। उसी तरीके से अगर मैं आपको बैटरी भी दिखा दूं तो बैटरी ग्राफ भी आप देख सकते हैं। स्टैंड बाई मोड में मैं टेस्ट कर रहा हूं इस डिवाइस को, तो आप देखिए एक दिन तीन घंटा हो चुका है, बैटरी ड्रॉप देखिए, और तीन घंटा तीन दिन अभी भी रिमेनिंग है, ठीक है। तो ये रहा स्टैंड बाई ग्राफ है। तो अब हम LineageOS 19 पे स्विच करने के लिए ट्राई करते हैं। बेसिक से चीज मैंने आपको यहाँ पर दिखा दिया है और सब कुछ काम करता है। डिटेलिंग रिव्यू वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखा है, इंस्टॉलेशन वीडियो बना रखा है, तो आप उसे जाके चेक कर लीजिएगा। अब ये दूसरा वीडियो है, इस पे हम लेटेस्ट ओएस से पुराने ओएस पे स्विच करेंगे। यहाँ पर पोल टैप गैलरी जो है, जी कैम है, अच्छे से काम कर रहा है। फिर भी हम स्विच करेंगे क्योंकि आप लोगों का क्या था, आप लोगों का रिक्वेस्ट था, ठीक है। तो अब हम स्विच करते हैं। उसके लिए हमें सबसे पहले डिवाइस को स्विच ऑफ करके रिकवरी पे बूट करना है। अब आप देख सकते हैं मैंने रिकवरी पे बूट कर दिया है और आप यहाँ पर रिकवरी का वर्जन देख सकते हैं, क्योंकि ये zeelog का रिकवरी है जो Android 13 LineageOS के लिए हमें जरूरत पड़ता है। तो हम बिना रिकवरी चेंज किए डायरेक्ट इसी रिकवरी से LineageOS 20 से LineageOS 19.1 स्विच करेंगे, यानी कि Android 13 से Android 12L, 12S, 12.1 जो भी आप नाम बोलें, ठीक है। तो चलिए ट्राई करते हैं। बेसिक ही स्टेप आपको फॉलो करना है। आपको वाइप पे जाना है, एडवांस पे जाना है, फिर Dalvik, cache, system, data, vendor, इन पांचों को सेलेक्ट करके स्वाइप कर दीजिएगा, है ना। तो स्वाइप करने के बाद आपका जो Android 13 लोड है वो तो डिलीट हो गया। अब आपको क्या करना है, होम पे आना है, इंस्टॉल पे जाना है और यहाँ पर आपको LineageOS 19.1 का फाइल को सेलेक्ट करना है। फर्मवेयर फाइल अगर आप सेलेक्ट करेंगे भी फिर भी ये काम नहीं करेगा, क्योंकि इस रिकवरी पे फर्मवेयर फाइल काम नहीं करता है, केवल ऑफिशियल रिकवरी पे काम करता है। और वो ऑफिशियल रिकवरी चाहे वो TWRP हो, ऑरेंज फॉक्स हो या पिच ब्लैक हो। फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखा भी देता हूं डेमो, क्योंकि कुछ यूजर्स ने मुझे पूछा था सर आप हमेशा फर्मवेयर फाइल सजेस्ट करते थे बट आप Android 13 के लिए क्यों सजेस्ट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि Android 13 के लिए जो zeelog रिकवरी है उसमें MIUI 11 का जो फर्मवेयर फाइल है वो काम नहीं करता है। देख लीजिए आप, देखिए मैंने स्वाइप लगाया है, देखिए एरर आ गया, वो फ्लैश कर ही नहीं पाता है, इसलिए मैंने सजेस्ट करना स्विच कर दिया है।
ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना आए। तो अब आपको क्या करना है, डायरेक्ट LineageOS का वो फाइल सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको दिख रहा है LineageOS 19.1 एंड 20। जो 19 वाला है वो सितंबर का अपडेट है, क्योंकि लास्ट वही आया था। उसके बाद zeelog ने Android 13 बनाना चालू कर दिया LineageOS 20, और ये जो हमारे पास है LineageOS 20, ये है नवंबर वाला फाइल, ठीक है, लेटेस्ट वाला। तो अब हम क्या करेंगे, LineageOS 19 हमने सेलेक्ट किया, इस तरीके से स्वाइप कर देंगे तो हमारा Android 12 लोड होना स्टार्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं हमने रिकवरी से जो फ्लैश लगाया था LineageOS 19.1, यहाँ पर आप डिटेल देखिए सक्सेसफुल हो चुका है। तो आपको रिकवरी मतलब रोम फ्लैश करने के बाद वाइप कैश कर देना है इस तरीके से। और जैसे कि आपको मालूम है LineageOS क्या है, वनीला रोम है। तो अब आपको होम पे जाना है, इंस्टॉल पे जाना है। अब आपको जी, जी फाइल फ्लैश करना है। तो जी फाइल जो है वो आप बिट हो, निक हो, माइंड हो, फ्लेम हो, कुछ भी यूज करें, हमेशा छोटा साइज का यूज करें, लेटेस्ट यूज करें और आर्म 64 का। तो अभी मैं फ्लैश करने वाला हूं बिट जी एफ 12.1। अब मैं इसे यूज इसलिए कर रहा हूं क्योंकि जितने जो चार नाम मैंने बताया है, bit G F, Nick G F, flame G F और माइंड जी एफ, चारों में लेटेस्ट नवंबर महीने का अपडेट केवल इसी बिट जी एफ पे आया है, बाकी सब आउटडेटेड ही है, उनका नया अपडेट नहीं आया है, इसलिए मैं पुराना यूज ही नहीं कर रहा हूं, ठीक है। तो अब हम बिट जी एफ 12.1 यूज कर रहे हैं ताकि हमारा प्ले स्टोर आ पाए। तो आप यहां देख सकते हैं इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो चुका है। अब आप देखिए कि यहाँ पर जी, जो जी एफ फाइल है वो भी फ्लैश हो चुका है, वाइप कैश कर देना, डेल्विक कैश वाला ये हो चुका। अब आप यहाँ पर डायरेक्ट रिबूट टू सिस्टम कर सकते हैं। अगर आप पुराने रोम जो आप चला रहे थे वो नॉट इनक्रिप्टेड था, जैसे कि मैंने वीडियो पे आपको दिखाया मेरा पुराना रोम नॉट इनक्रिप्ट था, तो मैं डायरेक्ट रिबूट टू सिस्टम कर सकता हूं। लेकिन अगर आप में से कुछ यूजर्स ऐसे हैं जो नॉट इनक्रिप्ट नहीं था, इनक्रिप्टेड था, तो आप होम पे जाना, इंस्टॉल पे जाना और ये वाला जो फाइल है यहाँ पर आपको दिख रहा है Disable_Dm-Verity_ForceEncryption, इसे फ्लैश करना, उसके बाद अगेन वाइप कैश करना, फिर आपको वाइप पे आना, फॉर्मेट डेटा पे जाना, यस फॉर्मेट लिख के टाइप करना, उसके बाद आपको रिबूट टू सिस्टम करना है। नोट स्टार मार्क फिर से बता रहा हूं, ये प्रोसेस केवल इनक्रिप्टेड यूजर यूज करेंगे। अगर आप नॉट इनक्रिप्टेड थे तो जैसे कि रोम फ्लैश होने के बाद आप रिकवरी फ्लैश करें, उसके बाद सीधा रिबूट टू सिस्टम। तो अब हम जाएंगे रिबूट टू सिस्टम, क्योंकि मेरा जो पुराना डिवाइस था वो नॉट इनक्रिप्टेड था। अब आप देखिए हमारा LineageOS 19.1 का सेटअप स्क्रीन आ चुका है। तो हम इसे सेटअप करते हैं और होम स्क्रीन पे आते हैं। अब आप देखिए मैंने LineageOS 19.1 का होम स्क्रीन पे ले आया हूं। अब मैं आपको सबसे पहले अबाउट दिखा देता हूं। अबाउट पे जाने से पहले हम डिस्प्ले पे चलेंगे और इसे वाइट कर लेंगे और ब्राइटनेस को थोड़ा सा सेलेक्ट एडजस्ट कर लेंगे ताकि स्क्रीन पे ब्राइटनेस अच्छे से काम करता हुआ हमें मिल जाए, ठीक है।
अब देखते हैं, मैंने ब्राइटनेस सेलेक्ट कर लिया है, व्हाइट कर लिया है, अबाउट पे जाएंगे और मैं आपको सबसे पहले आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं Xiaomi Redmi Note 4 Android 12 LineageOS 19.1 है और सितंबर का सिक्योरिटी पैच है। आप देख लीजिएगा, वेंडर भी आप देख लें और कर्नल भी आप देख सकते हैं 4.9.327 मिलता है। और इस रोम का बिल्ड डेट आया है 8 सितंबर का। अब मैं आपको जल्दी से यहाँ पर सिस्टम्स पे ले जाके अपडेटर दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं ये रहा हमारा अपडेटर, जो कि इसलिए चेक नहीं किया क्योंकि मैंने नेट कनेक्ट नहीं किया। अब मैं नेट कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। अब आप देखिए मैंने नेट कनेक्ट कर लिया है। अब मैं आपको अपडेटर क्लिक करके दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं नो न्यू अपडेट, क्योंकि LineageOS 19.1 Android 12 के लिए लास्ट अपडेट था zeelog की तरफ से। उसके बाद से अब आप देखिए न्यू अपडेट फाउंड है, ठीक है। तो ये मैंने आपको यहाँ पर अबाउट दिखाया है, इसके बाद अपडेटर भी दिखा दिया है। अब मैं आपको सिस्टम्स के अंदर ही रैम यूजेस भी दिखा देता हूं। और यहां पर आप देख सकते हैं Android 13 भी इतना ही रैम कंज्यूम कर रहा था, Android 12 भी उतना ही रैम कंज्यूम कर रहा है। ये भी मैंने आपको दिखा दिया। अब मैं आपको बैक करके ये भी दिखा देता हूं कि फोन का जो रोम है वो नॉट इंक्रिप्टेड का नॉट इंक्रिप्टेड ही है। आप देख सकते हैं फोन का रोम जो है वो नॉट इंक्रिप्टेड है। पिछला वाला भी मेरा Android 13 नॉट इंक्रिप्टेड था और ये वाला भी नॉट इंक्रिप्टेड मिला है। आगे चलते हैं, अब मैं आपको स्टोरेज दिखा देता हूं। स्टोरेज आप देखिए, पिछला Android 13 भी सात जीबी लिया था और अभी भी सात जीबी ही है Android 12 पे भी। अब यहाँ पर बैटरी जो है आपको तुरंत ग्राफ नहीं दिखेगा क्योंकि अभी इमीडिएट ये फॉर्मेट हुआ है। देख सकते हैं आप बैटरी स्टैक रीसेट हो चुका है। तो ये जो है आप में से बहुत यूजर्स को जानना था कि Android 13 से 12 पे कैसे वापस जाए, LineageOS 20 से LineageOS 19.1 पे कैसे जाएं। मैंने सेम रिकवरी का यूज करके आपको पूरी डिटेल्स के साथ बता दिया है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको Android 12 का पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम मिल चुका है। क्विक टाइल्स भी आप देख लें यहाँ पर चेंज हो चुका है। तो अब मैं आपको कुछ और चीज भी बता देता हूं। अब मैंने थोड़ा सा वीडियो पे आपको रिव्यू देने के लिए Android 19 जो है, सॉरी Android 12 Lineage 19 जो है, इसमें कुछ ऐप लोड कर लिया है, ठीक है। तो अब आप जैसे कि देख सकते हैं मैंने कुछ ऐप लोड कर लिया है। सबसे पहले आप में से कुछ यूजर्स पूछ रहे थे लीनेज 20 पे हमारे लिए जो वो है फोटोस ऐप जो है इस पे अनलिमिटेड स्टोरेज कब तक के आएगा। तो जैसे कि मैंने आंसर दे दिया है कि जब LineageOS का नया ऑपरेटिंग सिस्टम आया था तब फोटोस ऐप पे अनलिमिटेड स्टोरेज आपको नहीं मिलता था। उसी तरीके से जब Android 13 जो आया था उसमें भी आपको नहीं मिल रहा है, तो उसके लिए डेवलपर को टाइम दे, शायद डेवलपर ले आए। और आपको यहाँ पर कॉल रिकॉर्डिंग हमेशा मिलेगा जब भी आप छोटा साइज का जीएफ फ्लैश करेंगे AOSP वाला।
और जी कैम की बात करें तो जी कैम भी अच्छे से काम करता है। आप देखिएगा, मैंने जस्ट अभी क्विक रिव्यू के लिए आप लोगों के लिए लोड किया है लेटेस्ट वाला, और इसका वीडियो मैं बना चुका हूं। ये रहा जी कैम, और उसके बाद आपको सेटिंग को इंपोर्ट करने के यहाँ पर डबल टैप करना है। उसके बाद मैंने सेटिंग रखा है, इसे आप इंपोर्ट करेंगे इस तरीके से और मैसेज आ जाएगा सक्सेसफुल इंपोर्ट हो चुका है। उसके बाद आपको डायरेक्ट आप देख सकते हैं पूरे सेटिंग्स आ चुके हैं। फिर भी से आप इसे क्विट करें, एक बार क्लीन करें, उसके बाद वापस से चालू करें तो आपको ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा जी कैम का। और ब्लैक इसलिए आ रहा है क्योंकि ये बेड पे रखा हुआ है, है ना, ये प्रूफ हो चुका, ये चल रहा है, ठीक है। अब आगे मैं आपको बता देता हूं, इस पे आपको LineageOS 19 पे एडवांस रिबूट भी मिल जाएगा, जो कि अभी तक हमें Android 13 पे देखने को नहीं मिला है। होपफुली जब नया अपडेट आए तो उसमें हमें मिले। फिजिकल नेविगेशन बटन लाइट काम करता है, जेस्चर काम करता है, बैटरी बैकअप एक्सीलेंट है, परफॉर्मेंस लैग इशू ग्लिच कुछ नहीं है, ओटी अपडेट सपोर्ट करता है, साथ में प्ले स्टोर सर्टिफाइड मिलता है आपको। पोर्ट ऐप जैसे कि गैलरी है, कैलेंडर ऐप है, एमआई का अच्छे से काम कर रहा है। और कैलेंडर ऐप भी मैं आपको दिखा देता हूं, आप लोग छोटे बच्चे हो, आप लोगों को हर वीडियो पे समझाना पड़ता है। आपको जब आपने मी पोर्ट गैलरी इंस्टॉल कर लिया उसके बाद आपको ओपन नहीं करना है, इस तरीके से इसे टच करें और ऐप इंफो में जाएं। अब यहां पर आपको ऐप इंफो में जाके परमिशन पे जाना है और कैलेंडर को सेलेक्ट करना है, यानी कि कैलेंडर को आपने परमिशन दे दिया। अब वापस से होम पे आके कैलेंडर ऐप को क्लिक कर लीजिएगा। जैसे ही कैलेंडर ऐप ओपन हो जाएगा, एक अटेम्प्ट में परमिशन दीजिए। इसके बाद ये चाइनीज दिख रहा है, थ्री डॉट पे जाएं और यहाँ पर थ्री डॉट में जाने के बाद अब आप चेंज कर सकते हैं चाइनीज को इंग्लिश पे। तो सेटिंग्स पे जाना है आपको, उसके बाद आप उसे इंग्लिश पे चेंज कर लीजिएगा। ये रहा चाइनीज, मैसेज आएगा। अब ये इंग्लिश हो चुका है, बैक करें, देखिए पूरा इंग्लिश हो गया, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो इतने ही सेटिंग्स रहते हैं। उसी तरीके से गैलरी पे परमिशन नहीं देना रहता है, गैलरी खोलो, सीधा अलाउ करो, अलाउ दे दो आप, और ये रहा आपका खुल गया गैलरी, ठीक है। यही रहा पोर्टिंग ऐप मैंने बता दिया है। फोटोस ऐप में आपको अनलिमिटेड स्टोरेज नहीं मिलता है, मैजिक इरेजर मिल जाता है। साथ में प्ले स्टोर आपको सर्टिफाइड हमेशा मिलेगा, प्ले स्टोर आपको सर्टिफाइड मिलेगा। और यूट्यूब वगैरह में आप फोर के सिक्सटी एफ पी एस देख सकते हो, कैमरा पे four K sixty F P S video recording कर सकते हो, ब्राउजर्स पे कोई भी ऐड नहीं आता है और ऑडियो एफेक्ट्स अच्छे से काम करता है। गेमिंग स्पेस दिया गया है, अभी तक Android 13 पे गेम स्पेस LineageOS पे हमें देखने को नहीं मिला है। साइड लोड की बात करें तो साइड लोड ऐप अच्छे से काम करता है और थोड़े बहुत जो कस्टमाइजेशन एंड्रॉइड में मिलते हैं लीनेज बेस्ड पे, वो आपको बटन के अंदर, स्टेटस बार, जेस्चर के अंदर ही देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप जाके यूज कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर आप लोगों के बताने लायक कुछ भी चीज नहीं है। स्टोरेज, साउंड्स मैंने ऑलरेडी बता रखा है आप लोगों को।
और सिक्योरिटीज में भी दिखा दिया है कि फोन का रोम नॉट इनक्रिप्टेड है, LineageOS 20 भी, LineageOS 19 भी। सिस्टम से भी मैंने अपडेटर दिखा दिया, अबाउट में भी दिखा दिया, सिक्योरिटी पैच, वेंडर, रोम का वर्जन, सब कुछ मैंने दिखा रखा है। तो उन सभी चीज का आप एक्सेस ले सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको सभी इंपॉर्टेंट चीज मिल जाएंगे। सपोज मैं अगर आपको यूट्यूब पे एक वीडियो ओपन करके दिखाऊं, जैसे कि उसके लिए हमें जाना है सर्च पे और यहाँ पर हम अपने ही चैनल को लिख लेते हैं digi4t3ch को। तो ये रहा हमारा चैनल का नाम digi4t3ch, और जैसे ही ये हमारा चैनल आता है, अब मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, आपको स्वाइप करना है और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको इसमें 4K भी सेटिंग्स मिल जाएगा। उसके लिए मैंने यहाँ पर अपना ही वीडियो सेलेक्ट किया, पॉज किया, सेटिंग्स पे जाएं आप, एंड क्वालिटी पे जाएं और देख सकते हैं 2160p आप 4K वीडियो वॉच कर सकते हैं आराम से बिना किसी प्रॉब्लम के। साथ ही साथ आपको यहाँ पर देखिए है क्विक विंडो का भी ऑप्शंस मिल जाएगा, ये भी अच्छे से काम करता है। और कैमरा पे भी आपको अगर मैं ले जाके दिखाऊं तो आप यहाँ पर जैसे ही कैमरा पे जाएंगे, वीडियो पे जाना है आपको, और मेरा सेटिंग्स जो मैंने बनाया है उसके हिसाब से आप देख लीजिएगा। यहाँ पर आपको देख रहा है 4K 60 FPS। तो इस तरीके से सेटिंग आप बना सकते हैं, अच्छे से काम कर रहा है बिना किसी प्रॉब्लम के। और इस स्मॉल विंडो पे भी वीडियो प्ले होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आता। आप देख लीजिएगा वीडियो प्ले हो रहा है। जैसे ही आप इसे एक्सपेंड करेंगे तो ये एक्सपेंड भी हो जाएगा। तो इस तरीके के पूरी डिटेल्स मैंने क्लियर अप करवा दी है आपको। digi4t3ch यूट्यूब चैनल का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। अब हम मिलेंगे अपने अगले वीडियो पे, तब तक के लिए thank you, have a nice day, good bye.